Saar Success में आप सभी का स्वागत है। आज के इस लेक्चर में हम डिस्कस करेंगे जॉन स्टुअर्ट मिल के आइडिया On Liberty को। लेकिन इससे पहले कि हम मिल के liberty के आइडिया को डिस्कस करें, सबसे पहले हम ब्रीफली J S Mill को डिस्कस कर लेते हैं। J S Mill का पूरा नाम था John Stuart Mill. J S Mill Britain के नाइनटीन्थ सेंचुरी के मोस्ट इन्फ्लुएंशियल पॉलिटिकल थिंकर थे। मिल का जन्म ट्वेंटियथ मई 1806 को लंदन में होता है। J S Mill के पिता का नाम जेम्स मिल था, जो कि रिनोन्ड हिस्टोरियन माने जाते हैं। जेम्स मिल की प्रसिद्ध पुस्तक हिस्ट्री ऑफ ब्रिटिश इंडिया 1818 को पब्लिश होती है। James Mill East India House के असिस्टेंट एग्जामिनर के पद पर अपॉइंट किए गए थे। J S Mill के टीचर का नाम जेरेमी बेंथम था, जो कि एक यूटिलिटेरियन थिंकर थे। J S Mill ने बेंथम के विचारों को यह कहते हुए रिवाइज किया था कि मैं वह पीटर हूँ जिसने अपने गुरु को नकार दिया था। J S Mill की वाइफ का नाम हेरियट हार्डी टेलर मिल था, जिनके साथ J S Mill ने the subjection of women लिखकर वुमेन को थ्री फील्ड्स में इक्वालिटी की बात की थी, जिनमें पहली फील्ड थी राइट टू वोट, दूसरी फील्ड थी राइट टू एजुकेशन और तीसरी फील्ड थी इक्वल राइट्स इन जॉब्स। 1826 को J S Mill mental crisis से गुजर जाते हैं। हालांकि मिल ने कॉलरिज और विलियम वर्ड्सवर्थ की रोमांटिक पोएट्री को स्टडी करके मेंटल क्राइसिस को ओवरकम किया। 1830 को J S Mill की मुलाकात हेरियट हार्डी टेलर से होती है और इसी समय J S Mill को इनसे प्यार हो जाता है। 1849 को हेरियट टेलर के हस्बैंड जॉन टेलर की डेथ हो जाती है और 1851 को हेरियट टेलर J S Mill से शादी कर लेती है। इसके बाद J S Mill ने हेरियट मिल को उनके honour chief blessings of his existence के रूप में विचारा और ऐसा माना जाता है कि मिल ने On Liberty और the subjection of women Harriet Mill के साथ मिलकर लिखी। 1873 को मिल की इंग्लैंड के एविंगटन में डेथ हो जाती है। J S Mill के कुछ इंपॉर्टेंट वर्क्स रहे हैं जो कि आपके एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। तो इसमें पहला वर्क आता है सिस्टम ऑफ लॉजिक, जो कि 1843 को पब्लिश होता है। इसमें इन्होंने कोहेरेंट फिलोसॉफी ऑफ पॉलिटिक्स की बात की, जिसका मतलब ये है कि इन्होंने फिलोसॉफी ऑफ पॉलिटिक्स को इस कृति में अच्छे ढंग से एक्सप्लेन किया। दूसरा वर्क इनका आता है प्रिंसिपल ऑफ पॉलिटिकल इकोनॉमी, जो कि 1848 को पब्लिश होता है। इसमें इन्होंने वेलफेयर इकोनॉमिक्स की बात की। अगला इनका वर्क आता है on the improvement in the administration of India, जो कि 1858 को पब्लिश होता है। और अगला इनका वर्क आता है On Liberty, जो कि 1859 को पब्लिश होता है। इस कृति में इन्होंने liberty, law and harm principle को डिस्कस किया। अगला इनका वर्क आता है कंसिडरेशंस ऑन रिप्रेजेंटेटिव गवर्नमेंट, जो कि 1861 को पब्लिश होता है। इस कृति की खास बात यह है कि इसमें इन्होंने आइडियल गवर्नमेंट की बात की, जो कि प्रोपोर्शनल रिप्रेजेंटेशन पर बेस्ड होगा। इन्होंने इस कृति में protection of minorities, institutions of self government की बात की। इनका अगला वर्क आता है यूटिलिटेरियनिज्म, जो कि एक पैम्पलेट था और ये अठारह को पब्लिश होता है। इसकी खास बात यह है कि इसमें इन्होंने बेंथम का जो प्रिंसिपल है greatest happiness of the greatest number, इसको इन्होंने इसमें एक्सप्लेन किया और इन्होंने इसमें जो बेंथम का यूटिलिटेरियनिज्म है इसको मॉडिफाई किया। वहीं अगला इनका वर्क आता है द सब्जेक्शन ऑफ वुमेन, जो कि अठारह सौ उनहत्तर को पब्लिश होता है। इसकी खास बात यह है कि इसमें इन्होंने तीन प्रकार के जो एरियाज है उसमें वुमेन इक्वालिटी की बात की है, जिसमें पहला आता है राइट टू सफरेज, दूसरा आता है राइट टू एजुकेशन और तीसरा आता है इक्वल राइट्स इन जॉब्स। खास बात यह है कि ये जो कृति है, ये जो वर्क है, ये इन्होंने अपनी पत्नी हेरियट मिल के साथ लिखा। J S Mill के कुछ इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट्स रहे हैं जो कि आपके एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। तो इन कॉन्सेप्ट्स में पहला कॉन्सेप्ट आता है मॉडिफिकेशन ऑफ बेंथम्स यूटिलिटेरियनिज्म। हालांकि J S Mill भी एक यूटिलिटेरियन थिंकर थे, लेकिन इन्होंने बेंथम के यूटिलिटेरियनिज्म को कहीं ना कहीं मॉडिफाई किया और कुछ चीजें बेंथम की रिजेक्ट की। अगला कॉन्सेप्ट इनका आता है टिरनी ऑफ द मेजॉरिटी। इन्होंने ये बताया कि जो डेमोक्रेसी होती है उसमें जो मासेस होते हैं, यानी कि जो मेजॉरिटी पीपल होते हैं, उनकी टिरनी होती है, उनकी तानाशाही होती है। अगला इनका कॉन्सेप्ट आता है प्लूरल वोटिंग, जो कि इनका अजीबो-गरीब एक कॉन्सेप्ट है। इसके अंतर्गत इन्होंने ये बताया कि जो अधिक कुशल और जो एजुकेटेड लोग हैं उनको एक से अधिक वोट देने का अधिकार होगा। उदाहरण के लिए इन्होंने ये कहा कि जो कुशल श्रमिक होते हैं उनको एक अतिरिक्त मत देने का अधिकार, और जो फोरमैन होते हैं उनको दो मत देने का अधिकार, और जो राइटर्स होते हैं, यूनिवर्सिटी प्रोफेसर्स होते हैं, आर्टिस्ट होते हैं, उनको पांच मत देने का अधिकार होगा। इस प्रकार से J S Mill ने प्लूरल वोटिंग की वकालत की। अगला इनका कॉन्सेप्ट आता है हार्म प्रिंसिपल। ये बेसिकली जुड़ा हुआ है जो अदर रिगार्डिंग एक्शन है उससे। J S Mill ये कहते हैं कि अगर कोई व्यक्ति ऐसा काम करता है जो दूसरे की liberty को, स्वतंत्रता को हार्म करता है, तो ऐसी स्थिति में उस व्यक्ति की जो liberty है, यानी कि जो एक्शंस है, उसको बाधित किया जा सकता है, चेक किया जा सकता है, लिमिट किया जा सकता है। इनका अगला कॉन्सेप्ट आता है equal rights to women. J S Mill ऐसे विचारक रहे हैं जिन्होंने महिलाओं के लिए भी पुरुषों के समान ही इक्वल राइट्स की वकालत की। अगला इनका कॉन्सेप्ट आता है प्रोपोर्शनल रिप्रेजेंटेशन, जिसका मतलब ये है कि जो हमारे रिप्रेजेंटेटिव्स होते हैं उनको प्रपोर्शन के आधार पर नियुक्त किया जाना चाहिए, यानी कि इलेक्ट किया जाना चाहिए। अगला इनका कॉन्सेप्ट आता है रिप्रेजेंटेटिव और डेवलपमेंटल डेमोक्रेसी, यानी कि इन्होंने डेवलपमेंटल डेमोक्रेसी की बात की और रिप्रेजेंटेशन की बात की। अगला इनका कॉन्सेप्ट आता है कि इन्होंने इंडिविजुअल फ्रीडम और इंडिविजुअलिटी को डिफेंस किया।
जिसका मतलब ये है कि इन्होंने ये बोला कि इंडिविजुअल सोसाइटी का सेंटर होता है, इंडिविजुअल एंड होता है, जबकि स्टेट और सोसाइटी मीन होते हैं जो कि इंडिविजुअल की फ्रीडम के लिए काम करेंगे। अगला इनका कॉन्सेप्ट आता है कि इन्होंने माइनॉरिटी के ऊपर फोकस किया, क्योंकि इन्होंने बोला कि डेमोक्रेटिक रिजीम में जो मासिस होते हैं उनकी वजह से माइनॉरिटी का शोषण होता है, उनको सप्रेस किया जाता है, इसीलिए हमें माइनॉरिटीज जो लोग होते हैं उनको भी कहीं ना कहीं राइट्स देने होंगे। और इनका अगला कॉन्सेप्ट आता है नेगेटिव liberty. J S Mill को कहीं ना कहीं नेगेटिव liberty के चैंपियन के रूप में देखा जा सकता है, क्योंकि इन्होंने ये बोला कि हर एक व्यक्ति को वह करने का अधिकार होता है, स्वतंत्रता होती है, liberty होती है जो वो करना चाहता है, जो कि कहीं ना कहीं नेगेटिव liberty का एक फॉर्म माना जा सकता है। अब हम J S Mill के liberty के ऊपर व्यूज को अच्छे से एक्सप्लेन कर लेते हैं, जो कि हमारा कोर सब्जेक्ट है। तो सबसे पहली बात यह है कि इन्होंने अपने प्रमुख वर्क On Liberty, जो कि 1859 को पब्लिश होता है, इस कृति में अपने liberty के बारे में व्यूज दिए, आइडियाज दिए। अगली महत्वपूर्ण बात यह है कि ये इंडिविजुअल liberty के बहुत बड़े एडवोकेटर माने जाते हैं। इन्होंने फेमसली कहा भी था कि over himself his body and mind an individual is sovereign, जिसका मतलब ये है कि कोई व्यक्ति, कोई इंडिविजुअल स्वयं के ऊपर, अपनी बॉडी यानी कि अपने शरीर और जो उसका माइंड होता है, उसका मन होता है, उसके ऊपर सॉवरेन होता है, संप्रभु होता है, यानी कि इन सभी चीज़ों के ऊपर उसका पूरा हक होता है, राइट होता है। अगली इंपॉर्टेंट बात यह भी है कि J S Mill ऐसे पहले प्रोमिनेंट लिबरल थिंकर माने जाते हैं जिन्होंने इस बात को रियलाइज किया कि जो कैपिटलिस्ट इकोनॉमी होती है उसमें जो लेसेस फेयर इंडिविजुअलिज्म होता है उसमें जो वर्किंग क्लास है उनको डिप्राइव किया जाता है। और विचारणीय बात यह भी है कि J S Mill जो freedom of thought and expression होती है ह्यूमन बीइंग की, उसके कंप्लीट यानी कि बहुत बड़े सपोर्टर रहे हैं। J S Mill ने ह्यूमन बीइंग के freedom of thought and expression को डिफाइन करते हुए ये कहा था कि imposing restrictions on freedom of thought and expression of human beings is like robbing the present and future generations, जिसका मतलब ये है कि J S Mill कहते हैं कि अगर हम व्यक्ति के यानी कि इंडिविजुअल की जो freedom of thought and expression होती है, विचार या अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता होती है, अगर हम उसके ऊपर रेस्ट्रिक्शंस यानी कि उसके ऊपर हम प्रतिबंध लगाते हैं तो इसका मतलब ये होगा कि जो हमारी प्रेजेंट यानी कि वर्तमान की और जो फ्यूचर यानी कि भविष्य की जो जनरेशन्स होती है, नस्लें होती है, उनको हम लूट रहे हैं, लूटने के समान है।
इनके बारे में एक विचारणीय बात ये भी है कि इन्होंने ये कहा कि फ्रीडम का मतलब होता है जो पर्सन होता है उसको आप अकेला छोड़ दो, उसे अपनी मनमर्जी से जो वो करना चाहता है उसे करने दिया जाए। इसका मतलब ये हुआ कि ये कहते हैं कि फ्रीडम का रियल मीनिंग होता है कि जो व्यक्ति अपनी आत्मा के अनुसार करना चाहता है उसे ऐसा करने दिया जाए और ऐसा करने से उसे ना रोका जाए। J S Mill ने तीन प्रकार की फ्रीडम की बात की है। पहली इसमें फ्रीडम आती है freedom of thought and expression, दूसरी इसमें फ्रीडम आती है फ्रीडम ऑफ एसोसिएशन, तीसरी इसमें फ्रीडम आती है फ्रीडम ऑफ वर्क। और फ्रीडम ऑफ वर्क को इन्होंने दो भागों में बांटा है, जिसमें पहली फ्रीडम आती है सेल्फ रिगार्डिंग एक्शन और दूसरी फ्रीडम आती है अदर रिगार्डिंग एक्शंस, जिसको मिल ने हार्म प्रिंसिपल कहा है। तो चलिए अब हम इनको एक एक करके डिटेल में समझ लेते हैं। पहली फ्रीडम आती है freedom of thought and expression. इसके बारे में J S Mill ने ये कहा कि the danger to freedom is not from government but from the tyranny of the majority, जिसका मतलब ये है कि J S Mill कहते हैं कि हमारी फ्रीडम को खतरा, डेंजर गवर्नमेंट से नहीं है बल्कि टिरनी ऑफ द मेजोरिटी से है। इनकी खास बात ये भी रही है कि इन्होंने ये भी कहा कि the state, the good of the state lies in the good of the individual, जिसका मतलब ये है कि व्यक्ति के हित में ही राज्य का हित होता है, क्योंकि व्यक्ति ही एंड होता है और स्टेट मीन होता है। अगली इनके बारे में खास बात ये है कि इन्होंने सन की जो लोग होते हैं, पागल लोग होते हैं, उनको भी इन्होंने विचार और अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता देने का अधिकार दिया। इन्होंने ये कहा कि चाहे सनकी व्यक्ति हो, पागल व्यक्ति हो, विद्वान हो, सभी को थॉट एंड एक्सप्रेशन का राइट होना चाहिए, क्योंकि सभी की मत या फिर सभी की राय सोसाइटी के लिए, राष्ट्र के लिए, स्टेट के लिए उपयोगी हो सकती है। इनकी खास बात ये भी है कि इन्होंने ये कहा कि जब आइडिया का स्ट्रगल होता है तो उसमें सत्य यानी कि ट्रुथ की जीत होती है। जॉन स्टुअर्ट मिल ने एलेक्स डी टॉकविले द्वारा लिखित बुक डेमोक्रेसी इन अमेरिका को दो पार्ट्स में रिव्यू किया, पहला 1835 में, दूसरा 1840 में। खास बात यह है कि इस बुक का J S Mill की जो फिलोसॉफी है, आइडियाज़ है, उनके ऊपर बहुत बड़ा इम्पैक्ट किया। और इस कृति में एलेक्स डी टॉकविले ने सबसे पहले टिरनी ऑफ द मेजोरिटी का कॉन्सेप्ट दिया और J S Mill ने इस कॉन्सेप्ट को बाद में यूज किया। तो टिरनी ऑफ द मेजोरिटी का मतलब होता है टिरनी ऑफ द मासेस। इसकी खास बात यह है कि मिल कहते हैं कि डेमोक्रेसी में माइनॉरिटी को सप्रेस किया जाता है on the basis of majority. और ख़ास बात यह भी है कि मिल ने माइनॉरिटी राइट्स और इंडिविजुअल राइट्स के लिए आवाज़ उठाई। और एक इम्पोर्टेंट बात यह भी है कि J S Mill ने रिप्रेजेंटेटिव रूल को priority the instead of majority rule. Next freedom का नाम आता है फ्रीडम ऑफ एसोसिएशन। तो इसमें J S Mill ने ये कहा कि फ्रीडम ऑफ एसोसिएशन का होना किसी भी व्यक्ति के लिए, किसी भी इंडिविजुअल के लिए अनिवार्य है, इंपॉर्टेंट है। और ऐसा इसलिए है क्योंकि इससे जहां एक तरफ लोगों को पॉलिटिकल एजुकेशन मिलती है, वहीं दूसरी तरफ इसमें लोगों की पॉलिटिकल पार्टिसिपेशन बढ़ती है और लोग पर्सनल और फैमिली इंटरेस्ट से बाहर आते हैं। दूसरी इंपॉर्टेंट बात यह है कि इन्होंने फ्रीडम ऑफ वर्क की बात की, जिसका मतलब ये है कि इन्होंने दो प्रकार के इसमें एक्शंस की बात की, जिसमें पहला एक्शन आता है self regarding actions. Self regarding actions ऐसे एक्शंस होते हैं जो व्यक्ति से स्वयं जुड़े होते हैं, यानी कि स्वयं के साथ संबंधित होते हैं और इनको करने से दूसरे व्यक्ति को हार्म नहीं होता है, उनकी liberty या फिर फ्रीडम को नुकसान नहीं होता है। और J S Mill कहते हैं कि ऐसे कार्य यानी कि ऐसे एक्शंस कोई भी व्यक्ति कर सकता है, इनको करने की पूर्ण स्वतंत्रता होती है। दूसरे प्रकार के एक्शंस आते हैं अदर्स रिगार्डिंग एक्शंस, जिसका मतलब ये है कि ऐसे काम जिनसे या जिनको करने से दूसरों को नुकसान पहुंचता है, उनको हार्म होता है या फिर उनकी जो फ्रीडम है, liberty है, वो कहीं ना कहीं रेस्ट्रिक्ट होती है। और इसी को J S Mill ने हार्म प्रिंसिपल कहा है। इंपॉर्टेंट बात ये भी है कि J S Mill ये कहते हैं कि अगर कोई व्यक्ति दूसरे व्यक्ति को हार्म करता है, क्षति पहुंचाता है, तो ऐसी स्थिति में उसकी liberty को रेस्ट्रिक्ट किया जा सकता है, जिसको हार्म प्रिंसिपल कहा जाता है। J S Mill एक ऐसे फिलोसोफर रहे हैं जिन्होंने नेगेटिव liberty को पॉपुलराइज किया। इसका मतलब ये है कि इन्होंने कहा कि कोई भी व्यक्ति अपने मन के अनुसार, अपनी आत्मा के अनुसार काम कर सकता है। इसके बावजूद J S Mill ने फ्रीडम के ऊपर कुछ रीजनेबल रेस्ट्रिक्शंस लगाई, जिनमें पहली आती है प्रिंसिपल ऑफ हार्म। इसका मतलब ये है कि अगर कोई व्यक्ति काम करता है और वो ऐसा काम करता है कि दूसरे की जो liberty है, फ्रीडम है, उसको हार्म होता है, तो ऐसी स्थिति में स्टेट उसकी liberty के ऊपर, उसके एक्शन के ऊपर रेस्ट्रिक्शंस लगा सकता है। दूसरा इसमें आता है threat to the security of the state. अगर राज्य की सुरक्षा को थ्रेट होता है तो ऐसी स्थिति में भी इंडिविजुअल की liberty या फिर एक्शंस के ऊपर चेक्स लगाई जा सकती है। अगला इसमें आता है obstruction in performing social duty. इसका मतलब ये है कि अगर सामाजिक दायित्व या फिर जो सोशल ड्यूटी है उसको परफॉर्म करने में बाधाएं आ रही है, ऑब्स्ट्रक्शन आ रहे हैं, तो इसका मतलब यह है कि स्टेट वहाँ पर भी फ्रीडम के ऊपर रेस्ट्रिक्शंस लगा सकता है। अगला इम्पोर्टेंट पॉइंट ये आता है कि complete harm to a person knowing और अननोइंगली। इसका मतलब ये है कि अगर कोई व्यक्ति जानबूझ के या अनजाने में स्वयं को क्षति पहुंचाता है, नुकसान करता है, हार्म करता है। उदाहरण के लिए अगर कोई व्यक्ति सुसाइड करने की कोशिश करता है, डेथ करने की कोशिश करता है, तो ऐसी स्थिति में भी जो स्टेट है वो इंडिविजुअल की liberty को नुकसान पहुंचा सकता है, यानी कि उसको रोक सकता है, उसको कम कर सकता है, लिमिट कर सकता है। J S Mill के liberty के ऊपर व्यूज को अंडरस्टैंड करने के बाद अब हम इसको कंक्लूड कर लेते हैं, यानी कि इसके बेसिस को समझ लेते हैं। तो इसमें पहला पॉइंट ये आता है कि इन्होंने टिरनी ऑफ द मेजोरिटी की बात की थी। दूसरा पॉइंट ये आता है कि इनकी फ्रीडम नेगेटिव फ्रीडम है। तीसरा पॉइंट ये आता है कि इनकी फ्रीडम में हार्म प्रिंसिपल है। अगला पॉइंट इसका ये आता है कि इन्होंने इंडिविजुअलिटी की बात की है, जिसका मतलब ये है कि मिल के लिए इंडिविजुअल ही सब कुछ है और उसको बड़ी मात्रा में liberty है जिसमें कोई भी व्यक्ति कुछ भी कर सकता है। हालांकि ये भी बात विचारणीय है कि J S Mill ने कुछ इंपॉर्टेंट रेस्ट्रिक्शंस लगाए थे। इंडिविजुअलिटी का यहाँ पर ये मतलब है कि इंडिविजुअल ही सोसाइटी के कोर में है और स्टेट मीन है, जबकि इंडिविजुअल अपने आप में एंड है। अगला इंपॉर्टेंट पॉइंट ये आता है कि इन्होंने फ्रीडम के अंतर्गत सेल्फ और अदर रिगार्डिंग एक्शंस की बात की थी। अगला पॉइंट ये आता है कि इन्होंने कहा कि फ्रीडम हाई सोशल यूटिलिटी होती है, जिसका मतलब ये होता है कि फ्रीडम की वजह से ही लोग हैप्पीनेस को गेन करते हैं, इसीलिए जो फ्रीडम होती है उसकी सोशल यूटिलिटी होती है वो भी हाई होती है। अगला पॉइंट ये आता है कि इंडिविजुअल अपने आप में एंड होता है, स्टेट मीन होता है। और लास्ट पॉइंट यानी कि बेस आता है इनकी फ्रीडम का ये कि फ्रीडम नेचुरल नहीं होती है, बल्कि इसको कल्टीवेट करना पड़ता है, बनाना पड़ता है। J S Mill की liberty को कई विचारकों ने क्रिटिसाइज किया है, जिनमें पहला नाम आता है आर्नेस्ट बार्कर का। इन्होंने ये कहा कि J S Mill prophet of an empty liberty है, जिसका मतलब ये है कि इन्होंने ये कहा कि J S Mill खोखली स्वतंत्रता के पैगंबर है। और ऐसा इसलिए इन्होंने कहा क्योंकि ये कहते हैं कि जहाँ J S Mill एक तरफ व्यक्ति को स्वतंत्रता देते हैं, वहीं दूसरी तरफ दूसरे हाथ से लेते हैं। और ऐसा इसलिए है क्योंकि जहां एक तरफ J S Mill स्वतंत्रता के बारे में बड़ी-बड़ी बातें करते हैं, वहीं दूसरी तरफ इन्होंने इंडिविजुअल liberty के ऊपर बहुत सारे रेस्ट्रिक्शंस लगाई हैं। वहीं दूसरी तरफ विचारणीय बात यह भी है कि वेपर ने भी मिल को माना है रिलक्टेंट डेमोक्रेट, जिसका मतलब ये है कि मिल एक अनिच्छुक लोकतंत्रवादी है। और ऐसा इसलिए वेपर कहते हैं क्योंकि वेपर बोलते हैं कि इनका लोकतंत्र यानी कि डेमोक्रेसी के ऊपर बहुत कम विश्वास था।
J S Mill ने स्वयं कहा था कि एजुकेशन लोगों के पास बहुत कम होती है, खासतौर पर डेमोक्रेसी में मासिस का रूल होता है, वहाँ पर टिरनी ऑफ द मेजॉरिटी होती है, इसीलिए जो माइनॉरिटी लोग होते हैं उनके हितों का ध्यान नहीं रखा जाता है। इसीलिए बेपर जैसे विचारकों ने मिल को रिलक्टेंट डेमोक्रेट कहा। तो हमने इस लेक्चर में ये समझा कि J S Mill की लाइफ कैसी रही है, इनके liberty के ऊपर क्या व्यूज रहे हैं। आई होप आपने इस लेक्चर को एंजॉय किया होगा। अगर आपको ये लेक्चर अच्छा लगता है तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। और अगर आपको ये लगता है कि इस वीडियो से आपको कोई फ़ायदा नहीं हुआ या इस लेक्चर में बहुत सारी कमियां हैं तो आप कमेंट करके अपने सजेशन दे सकते हैं। लेक्चर को देखने के लिए, सुनने के लिए आपका दिल से धन्यवाद। मिलते हैं अगले लेक्चर में।